हेलो एवरीवन, मैं आशुतोष शुक्ला फिर से स्वागत करता हूँ आप सबका अपने चैनल में, जिसका नाम है Ashu academy. तो आज की क्लास में मैं आपको Interrogative Sentence के बारे में समझाने वाला हूँ, लेकिन उसके पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाइए। और उसके बाद अगर आपको video पसंद आ रहा है तो प्लीज़ आप लाइक करना बिल्कुल ही मत भूलिए और कमेंट बॉक्स में अपना नाम ज़रूर लिखें। तो आइए सीखते हैं आज हम Interrogative Sentence का Indirect speech कैसे बनाते हैं, जो कि आपके यूपी बोर्ड के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। इससे एक क्वेश्चन आपको मिलना ही मिलना है। तो आइए आप आज अच्छे से इसको सीख लें, ताकि अगर आप हाई स्कूल में हैं तो आपको आगे ये ज़रूर फ़ायदेमंद होगा। आप इंटर में हैं तो भी आपके लिए दो नंबर का क्वेश्चन आने वाला है इससे। तो आइए सीखते हैं Interrogative Sentence के सेंटेंस जो होते हैं Indirect speech में कैसे बदलते हैं। तो एक एक करके आपको सारे रूल बताने वाले हैं, तो आपको इसके लिए video को अंत तक देखना पड़ेगा, जिससे आपको पूरी क्लास अच्छे से समझ में आएगी। तो आइए सबसे पहले आपको कुछ पॉइंट्स दे रहे हैं, उन पॉइंट्स को समझिए, उसके बाद आपको मैं सेंटेंस बनाना सिखाने वाला हूँ। सीखते हैं इसके कुछ पॉइंट्स। पहले आप इसको समझ लीजिए, उसके बाद आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि आपको इसे लिखने में कभी कोई प्रॉब्लम ना हो। अगर आप लिख भी नहीं पा रहे हैं तो आप इसको एक स्क्रीनशॉट लेकर के कभी ना कभी ज़रूर पढ़ सकते हैं। तो देखते हैं सबसे पहला पॉइंट क्या लिखा हुआ है। Interrogative Sentence में रिपोर्टिंग वर्ब, रिपोर्टिंग वर्ब आपको पता होगी क्या होती है, सेड ऐसे करके रिपोर्टिंग वर्ब होती है। रिपोर्टिंग वर्ब क्या है आपकी, सेड को आस्क्ड में बदल देते हैं। इस पॉइंट को याद रखिएगा कि अगर आपको सेड दिखाई दे रहा है, क्या दिखाई दे रहा है, सेड, तो आपको क्या बना देना है वो आस्क्ड, याद रखिएगा। अ-, अगला पॉइंट कह रहा है कि कंजक्शन if का प्रयोग करते हैं, यानी कि जहां पर हम दैट लगा रहे थे वहीं पर अब हम, हम क्या लगाएंगे, इफ लगाने वाले हैं। याद रखिएगा इस पॉइंट को भी कि अब आप दैट की जगह पे इफ लगाएंगे। कब लगाएंगे वो भी सिचुएशन लिखी हुई है। यदि रिपोर्टेड Speech की शुरुआत यानी स्टार्टिंग जो होगी इन्वर्टेड कॉमा वाले पार्ट की क्वेश्चन वर्ड से हो तो, यानी स्टार्ट किससे हो जाए, क्वेश्चन वर्ड से, तो कंजक्शन if का प्रयोग नहीं करते हैं। अगर क्वेश्चन वर्ड से यानी वाई what ऐसे करके कुछ आया है तो आपको कंजक्शन if लगाने की जरूरत नहीं है, बल्कि इफ की जगह क्वेश्चन वर्ड को ही लिख देते हैं। यानी आप इफ नहीं लिखेंगे बल्कि क्वेश्चन वर्ड को उठाकर ही उसी जगह पे लिख देंगे। अगली बात क्या लिखी हुई कि रिपोर्टेड Speech को असर्टिव में बनाते हैं। इतनी बात असर्टिव क्या होता है, असर्टिव का मतलब होता है ऐसे सेंटेंस जो सब्जेक्ट से स्टार्ट हो, वो अफर्मेटिव हो या फिर निगेटिव हो। तो आइए एक एक करके सारे पॉइंट को फॉलो करते हैं और सीखते हैं सेंटेंस बनाना। तो आप अगर चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
अब देखिए आपके सामने दो सेंटेंस लिखे हुए हैं। सबसे पहला सेंटेंस है Sita said to me comma inverted comma are you doing my work. अगला सेंटेंस है Meera said to him comma inverted comma why did you not play yesterday. चलिए दोनों सेंटेंस को सीखते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है कि आपको यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट दिखाई दे रहा है, तो पहले तो आप पॉइंट्स को समझ लीजिए, उसके बाद आप बनाना सीख जाएंगे। पहले तो आपको पहचानना है कि ये इंट्रोगेटिव है कैसे। आपको यहाँ पे क्वेश्चन वर्ड या फिर कोई हेल्पिंग वर्ब दिखेगी। अगर आप यहाँ पे माइंड नहीं लगाना चाहते तो आप सबसे लास्ट में ज़रूर देखेंगे, वहाँ पे क्वेश्चन मार्क ज़रूर दिखेगा। देखिए क्वेश्चन मार्क नहीं दिखा तो आपको समझ में आ जाएगा कि वो इंट्रोगेटिव नहीं है। यहाँ से आपने इंट्रोगेटिव पहचान लिया। अगर आपने पहचान लिया है तो आप यहाँ तक सेंटेंस बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं? क्योंकि आपको पता है कि सेट टू को अब आप क्या कर देंगे, आस्क्ड में बदल दे, बदलेंगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया सीता आस्क्ड और यहाँ पे मी। इतना तो आपने बना लिया। अब आपको समझना यह है कि आपने कहा था कि कंजक्शन if का प्रयोग करते हैं, तो कब करते हैं? जब याद रखिएगा, जब यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब दिखे। हेल्पिंग वर्ब आपको पता है, do, does, did, has, have, had, will, shall, are, was, were, ऐसे बहुत सी हेल्पिंग वर्ब हैं। वो अगर आपको दिखती हैं तो आपको क्या लगाना है, इफ। तो आइए हमने लगा दिया है यहाँ पे कंजक्शन if. इतना पॉइंट्स आपको समझ में आया। अगली बात है कि रिपोर्टेड स्पीच को असर्टिव में बनाते हैं। असर्टिव सेंटेंस क्या कहता है कि अब इफ के बाद आपको सब्जेक्ट लगाना है। क्या लगाना है? सब्जेक्ट। सब्जेक्ट पहले आएगा तभी वो असर्टिव बनेगा, नहीं तो असर्टिव नहीं बन सकता है। तो असर्टिव बनाने के लिए क्या करना है आपको, जो हेल्पिंग वर्ब के बगल में सब्जेक्ट लिखा है उनको चेंजेस कर देना है। इसको इधर कर देना है, इसको इधर कर देना है। अब देखिए यू आ गया, इधर आ गया होगा यू। अब यू कौन से पर्सन का प्रोनाउन है? चलिए देखिए ये चार्ट है आपके सामने छोटा सा। यू कौन से पर्सन का प्रोनाउन है? सेकेंड पर्सन का प्रोनाउन है। सेकेंड पर्सन किससे चेंज होता है? ऑब्जेक्ट से चेंज होता है, ठीक है। तो सेकेंड पर्सन ऑब्जेक्ट के पास आया मी, यानी यू गया है मी के पास। अब यू जा रहा है मी के पास तो क्या मिलने वाला है? सामने क्या लिखा हुआ है मी का? आई, यानी कि यहाँ पे आपको लगा देना है आई। बात क्लियर हुई, समझ में आया? फिर से देख लीजिए, you second person का ऑब्जेक्ट है, मी से चेंज होगा तो इसकी बराबर ये सब्जेक्ट है किसी चीज का और ये ऑब्जेक्ट है, तो ये ऑब्जेक्ट है तो इसने किसको दिया? सब्जेक्ट को दिया। इसके पास सब्जेक्ट भी है, पॉजिटिव भी है, देखिए, तो इसने सब्जेक्ट दे दिया आई, आई यहाँ पे आ गया। अब देखते हैं ये टेंस कौन सा है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस। कैसे आपने पहचाना? क्योंकि यहाँ पे आर लगा हुआ है, आर लगा हुआ है तो कॉन्टिन्यूअस कह रहा है और चेंज किसमें करना है? Past continuous. Past continuous की हेल्पिंग वर्ब क्या होती है? वॉज या वर।
तो यहाँ पे आई के साथ क्या लगा देना है आपको? वॉज। आई वॉज। इतनी बात क्लियर हुई आपको? अब इसके बाद अब आपको क्या करना, देखिए यहाँ तक आपने कंप्लीट कर लिया, बना लिया सेंटेंस। डूइंग जो कि कॉन्टिन्यूअस में आता ही है, तो आपने डूइंग कर दिया। फिर से अगला पॉइंट लिखा हुआ है माई। माई को किससे चेंज करेंगे? फर्स्ट पर्सन का है सीता, सीता का मतलब सी। अब देखिए माई पॉजिटिव है किसका? आई का। सीता मतलब सी। अब यहाँ पे चेंज हो रहा है, इसके बराबर क्या मिलेगा इसको? हर। तो यहाँ पे लिख दिया मैंने हर, उसके बाद वर्क। लास्ट में आपको फुल स्टॉप लगाना है, क्वेश्चन मार्क यहाँ पे नहीं लगाना, याद रखिएगा। अगला सेंटेंस देख लेते हैं। देखते हैं लिखा हुआ है Meera said to him comma inverted comma why did you not play yesterday. देखिए यहाँ पे क्या आ गया, आप क्वेश्चन वर्ड आ गया है। अब क्वेश्चन वर्ड आता है तो क्या करना है, यहाँ पे लिखा हुआ है यदि रिपोर्टेड स्पीच की शुरुआत क्वेश्चन वर्ड से हो तो कंजक्शन इफ का प्रयोग नहीं करते हैं। ठीक है, यानी कि अब आपको कंजक्शन इफ नहीं लगाना है, बल्कि इफ की जगह क्वेश्चन वर्ड को ही लिख देते हैं। यानी जो इफ आएगा यहाँ पे आपको क्वेश्चन वर्ड ही लिख देना है। तो देख, जैसे ही क्वेश्चन वर्ड अगर आप हटा देते हैं, अगर यहाँ से क्वेश्चन वर्ड हटा तो देखिए आपको हेल्पिंग वर्ब दिखी, बगल में हेल्पिंग वर्ब दिखी, पहले जैसे सेंटेंस में आप आ गए, बिल्कुल बना ले जाएंगे। देखिए कैसे बनाना है आपको। यहाँ पे मीरा सेट टू हिम है तो आपने कर दिया मीरा सेट की जगह पे क्या करना है, सेट टू को आस्क्ड, हिम की जगह पे हिम। कंजक्शन इफ था, अब यहाँ पे इफ नहीं लगाना है। क्यों नहीं लगाना है? क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन वर्ड आया है। तो अब इफ की जगह पे आपने क्वेश्चन वर्ड लिख दिया वाई, ये बन गई आपकी कंजक्शन वाई। अब यहाँ तक आपने कंप्लीट कर लिया। देखिए यहाँ से अब आपको कंप्लीट करना है, ये देखिए डिड यहाँ पे आर, दोनों हेल्पिंग वर्ब हैं, दिख रही हैं। अब यानी इसको इधर करना है, इसको इधर करना है। यू इधर आ गया, डिड इधर आ गया, डिड और यू, यू कौन सा पर्सन का प्रोनाउन है? सेकेंड पर्सन का। किससे चेंज हुआ? हिम से। यू सब्जेक्ट है, हिम से बदल रहा है, इसके सामने क्या मिला? ही, यानी कि यहाँ पे आ गया ही। इतनी बात क्लियर हुई। फिर से बताएं, यू सेकेंड पर्सन का प्रोनाउन है और हिम से चेंज हुआ। देखिए यू सब्जेक्ट है, हिम ऑब्जेक्ट है, तो ऑब्जेक्ट ये लेगा नहीं, तो इसका सब्जेक्ट क्या है? ही। तो इसने बराबर की चीज ही ले ली, तो इसलिए यहाँ पे ही आ गया, हिम नहीं आया है, याद रखिएगा इसको। अब ये आप कह सकते हैं कि यू तो यहाँ पर भी लिखा हुआ है, तो याद रखिएगा हेल्पिंग वर्ब के बाद सब्जेक्ट लिखा जाता है और ब्रैकेट में नॉट मैंने आपको बहुत सारे रूल बताए हैं, तो याद करिए यहाँ पे आप सब्जेक्ट ही लिखते हैं, ऑब्जेक्ट आपका यहाँ पर नहीं होता है। तो पहले क्या आएगा? सब्जेक्ट आएगा, ठीक है। तो यहाँ से ही आ गया। अब डिड कौन से टेंस को इंडिकेट कर रहा है?
Past indefinite tense, सही है। पास्ट इंडिफिनिट टेंस तो change into past perfect tense, बिल्कुल। तो अब यहाँ से पास्ट परफेक्ट टेंस की हेल्पिंग वर्ब क्या होती है? हैड। यहाँ पे मैंने लगा दिया हैड। निगेटिव है क्योंकि असर्टिव में निगेटिव बनता है तो मैंने हैड नॉट कर दिया, ठीक है। प्ले को अब किस फॉर्म में करना है हमको? थर्ड फॉर्म में, ठीक। थर्ड फॉर्म में पी एल ए वाई और क्या लगा दिया? ई डी, थर्ड फॉर्म बन गया। अब अगला पॉइंट लिखा हुआ है यस्टरडे। इन पॉइंट्स को तो याद रखिएगा, अगर ये आपको नहीं है याद तो प्लीज़ आप याद कर लीजिएगा क्योंकि ये एक ना एक जो है सेंटेंस में आता रहता है, ठीक है। तो यस्टरडे को क्या बोलते हैं? द प्रीवियस डे। क्या बोलते हैं? द प्रीवियस डे, और यहाँ पे आपको लगाना है फुल स्टॉप। फुल स्टॉप लगा करके ही आप असर्टिव कंप्लीट करेंगे, अदरवाइज अगर आपने यहाँ क्वेश्चन मार्क लगा दिया तो आप सेंटेंस को कहीं ना कहीं गलत कर देंगे, ठीक है। क्योंकि असर्टिव सेंटेंस में आपको लास्ट में फुल स्टॉप ही लगाना है। आपको सेंटेंस समझ में आ रहे हैं, आप बहुत ही आसानी से इंट्रोगेटिव सेंटेंस बना सकते हैं। आइए एक सेंटेंस और देख लेते हैं इसका। देखते हैं सेंटेंस लिखा हुआ है he said to Radha comma inverted comma do you help me. चलिए बनाते हैं सेंटेंस को। अब आपको बहुत इजी लग रहा होगा देखने में, हाँ लग भी रहा होगा क्योंकि आपने अगर अच्छे से समझा है तो इजी बिल्कुल लगेगा। ही की जगह पे आपको क्या करना है, ही लिख देना है। सेट टू को क्या चेंज कर देना है, आस्क्ड कर देना है, बिल्कुल सही। राधा का राधा ही रहेगा, ये नाम है, यहाँ से कोई मतलब नहीं, यहाँ तो कोई चेंजिंग ही नहीं, केवल आपको आस्क्ड पे दिमाग लगाना है अपना। अब यहाँ पे देखिए क्या आया है, सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब अगर पहले आती तो यहाँ पे कंजक्शन क्या लग जाती है, इफ. इफ लगा दिया आपने। इफ के बाद आप यू को इधर कर दीजिए, डू को इधर कर दीजिए। यू राधा से चेंज हुआ तो अब you change हुआ राधा से, राधा का मतलब सी, बदल गए आपस में तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, सी। इतनी बात हो गई क्लियर। अब देखिए डू इधर आता है तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझिएगा। डू इधर आता है तो डू, ये पहले तो टेंस कौन सा है, present indefinite, change into past indefinite. तो याद रखिएगा ये जो पास्ट इंडिफिनिट हो जाता है यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब डिड लगती है, लेकिन तब जब ये सेंटेंस निगेटिव होता तब, इंट्रोगेटिव तो आपको बनाना नहीं। तो अब याद रखिए जब डू इधर आएगा तो ये इससे कोई मतलब नहीं रह जाएगा, बल्कि ये सेकेंड फॉर्म में बदलेगा, सेकेंड फॉर्म हेल्प को देनी होगी, तो यहाँ पे हेल्प्ड हो जाएगा। याद रखिएगा ये कैसे हुआ है।
हेल्प्ड हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे डिड नहीं लगेगा। क्यों नहीं लगेगा? क्योंकि यहाँ पे अगर नॉट होता तभी डिड आता, अदरवाइज अफर्मेटिव में सेकेंड फॉर्म ही लगाते हैं। याद हो गया? तो she helped me first person का है, ही से चेंज हुआ। अगर मी ही से चेंज हो रहा है तो इसके सामने क्या मिला? हिम। तो हेल्प हिम। लास्ट में आपको फुल स्टॉप लगा देना है। अच्छे से टॉपिक क्लियर हुआ। आइए एक और आपको इससे अच्छा इंपॉर्टेंट बताते हैं, वो भी देख लीजिए, क्योंकि कभी-कभी कंफ्यूजन हो जाएगी ऐसे सेंटेंस में। तो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट वो भी है, उसको भी देखिएगा ध्यान से। देखते हैं अगला पॉइंट कहता है कि यदि रिपोर्टिंग वर्ब यानी रिपोर्टेड स्पीच बोलते हैं में ऑब्जेक्ट ना हो तो रिपोर्टेड स्पीच के सेकेंड पर्सन के अनुसार थर्ड पर्सन, जो कि सेकेंड पर्सन होता है यू के थर्ड पर्सन मतलब ही सी दे के प्रोनाउन में बदल देते हैं। इस स्थिति में एक ऑब्जेक्ट मान लेना चाहिए। उस काल्पनिक ऑब्जेक्ट को जो हम मानेंगे उस ऑब्जेक्ट को ब्रैकेट में लिख देते हैं। इतना आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और एक बार और अच्छे से पढ़िएगा या फिर इसी वीडियो को रिपीट कर लीजिएगा। अब देखिए सेंटेंस कहता है डायरेक्ट का कि he said comma inverted comma. देखिए अब यहाँ पे इसके बाद कोई ऑब्जेक्ट नहीं आया है, ठीक है, कोई बात नहीं, यहाँ से चल जाता है। लेकिन विल यू, यहाँ पे सेकेंड पर्सन आया है, हेल्प मी सेकेंड पर्सन जो कि ऑब्जेक्ट से बदलता है। इस बात को कैसे समझना है आपको, तो समझिएगा। ही सेड को मैंने आस्क कर दिया। अब यहाँ पे मेरे पास सेकेंड पर्सन नहीं है, हमको बदलना है यू को, तो याद रखिएगा सेकेंड पर्सन के ऑब्जेक्ट के अनुसार बदलते हैं। अगर यहाँ पे एक थर्ड पर्सन का प्रोनाउन ही आ गया तो दूसरा हम हर मान लेते हैं। मैंने ब्रैकेट में यहाँ पे हर ले लिया, क्या ले लिया? अब हम इसको इससे चेंज कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे कंजक्शन क्या लगाया आपने, इफ. इतनी बात क्लियर हो गई। अब आगे का सेंटेंस आप बना सकते हो। विल को आपको उड कर देना है, यू को सेकेंड पर्सन हर से चेंज कर दीजिए, सी हो गया, उड हो गया, हेल्प का हेल्प हो गया, मी अगर ही से चेंज हुआ तो क्या हो गया, हिम हो गया। लास्ट में फुल स्टॉप लगा दीजिए। देखिए सेंटेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसे सेंटेंस कंफ्यूजन रखेंगे आपके माइंड में। फिर से देख लेते हैं इसको। ही आस्क्ड, यहाँ पे सेकेंड पर्सन के लिए चेंज करना था इसलिए यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट नहीं था, मैंने एक ऑब्जेक्ट मान लिया हर, कोई भी मान सकते हैं आप, जो आपका मन थर्ड पर्सन का होना चाहिए कोई प्रोनाउन, हर मान लिया, हर को यू से चेंज किया तो सी मिल गया, और विल को उड कर दिया, हेल्प को हेल्प, मी को ही से चेंज किया तो ही का ऑब्जेक्ट हिम आ गया। ऐसे सेंटेंस आपका कंप्लीट होता है। तो आज मैं आपकी क्लास जो हुई आज की क्लास, तो आज आपने इस क्लास में इंट्रोगेटिव सेंटेंस के कैसे Indirect speech में बदलते हैं, कैसे उनको बनाते हैं, सारे बहुत अच्छे से सीख लिए हैं और ये टॉपिक आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो आज की क्लास के लिए थैंक यू. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए मेरा चैनल।